MataVaishnoDevi के रास्ते में लैंडस्लाइड, तीन श्रद्धालु जख्मी, आंध्र तेलंगाना में बाढ़ से 19 की मौत, एनडीआरएफ तैनात। देश में बारिश का दौर जारी है। मध्य प्रदेश और गुजरात समेत छह राज्यों में बहुत भारी बारिश का अलर्ट है। इस बीच जम्मू कश्मीर के रियासी ज़िले में MataVaishnoDevi मंदिर के नए मार्ग पर लैंडस्लाइड होने से तीन तीर्थयात्री गंभीर रूप से घायल हो गए। इनमें एक महिला शामिल हैं। अफसरों ने बताया कि दोपहर करीब दो बजकर पैंतीस मिनट पर पांची के पास भूस्खलन हुआ। मिट्टी गिरने से मार्ग के ऊपर बना टीन शेड गिर गया। इसकी चपेट में कई लोग आ गए। उधर आंध्र प्रदेश और तेलंगाना भारी बारिश के चलते बाढ़ जैसे हालात बन गए हैं। बाढ़ और बारिश के चलते दो दिनों में आंध्र में नौ और तेलंगाना में दस लोगों की मौत हुई है। दोनों राज्यों में 140 ट्रेनें कैंसिल हुई हैं। चौवन से ज़्यादा ट्रेनें डाइवर्ट की गई हैं। एनडीआरएफ की 26 टीमें तैनात की गई हैं। उफनती नदियों के कारण निचले इलाकों में पानी भर गया है। आंध्र प्रदेश में उन्नीस सौ अठानवे के बाद ऐसी बाढ़ आई है। सत्रह हज़ार लोगों का रेस्क्यू किया गया है। विजयवाड़ा में दो दशमलव छिहत्तर लाख लोग बाढ़ से प्रभावित हैं। कुछ इलाकों में 10 फीट तक पानी भरा है। तेलंगाना में सूर्यपेट, भद्राद्री, कोठागुड़ेम, महबूबाबाद ज़िले बाढ़ से सबसे ज़्यादा प्रभावित हैं। खम्म के 110 गाँव पूरी तरह से पानी में डूबे हैं। हैदराबाद में आज स्कूलों की छुट्टी कर दी गई है। वहीं जम्मू में MataVaishnoDevi धाम के रास्ते में लैंडस्लाइड हुई है और पहाड़ से पत्थर गिरे हैं। वैष्णो देवी धाम की डिजास्टर मैनेजमेंट की टीम मौके पर पहुँच गई है। प्रधानमंत्री मोदी ने आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू और तेलंगाना के सीएम रेवंत रेड्डी से फ़ोन पर बात कर राज्य के हालात की जानकारी ली। पीएम ने दोनों को केंद्र की ओर से हर संभव मदद करने का आश्वासन दिया है। सीएम चंद्रबाबू नायडू ने कहा कि भारी बारिश ने राज्य को हिलाकर रख दिया है।